महाराष्ट्र के चाचा भतीजा ने प्रदेश ही नहीं बल्कि राष्ट्रीय राजनीति में भी भूचाल ला दिया है। यहां एनसीपी नेता अजीत पवार ने एक बार फिर अपने ही चाचा शरद पवार से बगावत कर ली है। एनसीपी के कुछ विधायकों को तोड़कर वो एनडीए सरकार में शामिल हो गए हैं। शिंदे सरकार में डिप्टी सीएम बनने के बाद अजीत पवार ने पार्टी पर भी अपना अधिकार ठोक दिया है। फिलहाल तो चाचा के सामने पार्टी बचाने का खतरा है और भतीजे को डिप्टी सीएम की कुर्सी मिल गई है। चाचा भतीजे के बीच ऐसी ही एक जंग बिहार में भी इस वक्त देखने को मिल रही है। यहाँ केंद्रीय मंत्री Pashupati Paras का अपने ही भतीजे चिराग पासवान से झगड़ा है। पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान के निधन के बाद चाचा भतीजे के बीच राजनीतिक विरासत को लेकर जंग देखने को मिली थी। उस वक्त चिराग भले ही हार गए हों, लेकिन माना जा रहा है कि मोदी के हनुमान को bjp अब अधिकार दिलाने वाली है। सूत्रों के मुताबिक पीएम मोदी आने वाले दिनों में अपने मंत्रिमंडल में फेरबदल करने वाले हैं। इससे कुछ नए लोगों को मंत्रिमंडल में शामिल होने का मौका मिल सकता है। उम्मीद की जा रही है कि मंत्रिमंडल में फेरबदल करते वक्त चिराग पासवान को भी केंद्रीय मंत्री बनाया जा सकता है। मतलब साफ है कि भतीजे चिराग पासवान के भी अच्छे दिन आने वाले हैं। चिराग पासवान को उनके सब्र का फल मिलने वाला है और पद के लिए पार्टी तोड़ने वाले पारस के हाथ से कुर्सी फिसलने वाली है। कहा तो ये भी जा रहा है कि bjp आलाकमान अभी चाचा भतीजे की लड़ाई को सुलझाने पर जोर दे रहा है। घर के झगड़ों को शांत करने की कोशिश में यदि Pashupati Paras अड़ गए तो उन्हें एनडीए से भी बाहर किया जा सकता है। यही नहीं, उनके साथ गए सांसद भी अब चिराग के साथ जुड़ने के संकेत दे रहे हैं। एलजेपी की सांसद वीणा देवी पहले ही पशुपति और चिराग को पारिवारिक विवाद सुलझाने की सलाह दे चुकी हैं। उन्होंने कहा था कि हमारी कोशिश भी यही रहेगी कि चाचा और भतीजा एक साथ हो जाएं। इधर चिराग पासवान 1 जुलाई को ही दिल्ली से पटना लौटे। दिल्ली से वापस आने के बाद से उनके तेवर बदले हुए हैं। पटना लौटते ही उन्होंने मुख्यमंत्री nitish kumar पर जमकर निशाना साधा और बिहार की दुर्दशा के लिए भी उन्हें दोषी ठहराया।